नमस्कार आप देखरें न्यूज एटी नाजस्तान मैं हूँ आपके साथ आई यूशी गुपता चले रूप करते हैं खबरों के ओर 23 का चुराव खत्म होते ही 2024 के लोगसवा चुराव के लिए रड भेरी बच चुकी है बिजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही पाचियों के नेता तैयारियों में जुट गए हैं इसी पर देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट आज हर गरीब कह रहा है वो खुद जीता है खत्म हुआ 23 का सेमी फाइनल अब 24 के फाइनल की तैयारी बिजेपी तैयार कॉंग्रेस का ऐलान लोगसभा चुनाव के सेमी फाइनल के तौर पर देखे जा रहे पांच राज्यों के विधान सभा चुनाव का रिजल्ट आ चुका है बीजेपी सेमी फाइनल की निर्विवाद विजेता बन कर उभरी है पार्टी ने मध्यप्रदेश और राजिस्थान में बंपर जीत हासिल की वहीं 36 गड़ में भी उमीद के उलट कॉंग्रेस को धूल चटाई कॉंग्रेस के लिए सिर्फ तेलंगाना ही सांत्वना जीत की रूप में आया 2023 का रंड खत्म होते ही अब सभी पार्टियां 2024 के लोगसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई है बीजेपी और कॉंग्रेस की निता अभी से 2024 के लिए रंड तैयार करने में लग गए है पिया मोदी ने विधान सभा चुनावों में मिली जीत के बाद जब पार्टि कारेकरताओं को संबोधित किया तो उसमें भी उन्होंने 2024 में जीत की हैट्रिक की बात कही थी भाजपा ने सेवा और सुशासन की राजनीति का नया मोडल देश के सामने प्रस्तूत किया है और डिलीवरी की राजनीती देश के सामने हकिकत बन करके लेकर क्या आई है भारत का मद्दाता जानता है कि स्वार्थ क्या है जनहीत और राष्टहीत क्या है दूद का और पानी का भेज देश जानता है भारत का वोटर ये जानता है कि जब भारत आगे बढ़ता है तो राज्या आगे बढ़ता है हर परिवार का जीवन बहतर होता है इसलिए वो बीजेपी को चुन रहा है लगातार चुन रहा है और कुछ लोग तो कह रहे हैं कि आज की इस हैट्रिक ने 24 की हैट्रिक की गारंटी दे दी है तो इधर राजिस्थान में कॉंग्रेस की हार को लेकर हुई समिक्षा बैठक के बाद राजिस्थान कॉंग्रेस के प्रभारी ने 24 की जंग का एलान कर दिया ऐसे के इंडिट भी हैं जो 1500 से भी कम हैं उनके सब के उपर चर्चा हुई और साथ ही हमने आज से उनको गोल दिया है कि हम पार्लिमेंट की तजारी करेंगे और जहां जहां कोई हमें खामिये रहेगी कमिये थी उनको हम पूरा करके और एक जुट होकर अलेक्षन जो है लड़ेंगे और पिछली जो अलेक्षन है वो भी आप देख रहे हैं कि पूर कॉंग्रस ने वहां अलेक्षन लड़ी हमारा जो बूट्स लेवल का जा मंडलर जैक्ष थे जहां दूसरे ब्लॉक प्रेजेंट इस्टिक्ट प्रेजेंट उन्होंने खूब काम किया कॉंग्रस के वर्कर्स ने उनके लिए उनको भी धन्यवाद मैं करता हूं और जो हमार करा हैं सबसे पहले तीन राजियों राजिस्थान मध्यप्रदेश और 36 गड़ में बीजेपी और कॉंग्रेस को मिली सीटें और वोट शेयर को जानते हैं राजिस्थान में बीजेपी ने 115 सीटों पर जीत हासिल की कॉंग्रेस के खाते में 79 सीटे गई बीजेपी को 41.69 फीसदी वोट मिले हैं कॉंग्रेस को 49.5 दीन प्रतीशत वोट मिले मध्यप्रदेश में बीजेपी ने 163 सीटे जीती कॉंग्रेस 66 पर विजाई हुई 44.2 फीसदी वोट मिले 36 गड़ में बीजेपी को 54 सीटे मिली कॉंग्रेस को 35 बीजेपी का वोट शेयर 46.27 फीसदी रहा कॉंग्रेस का वोट शेयर 42.23 फीसदी रहा पिछली बार के लोकसभा चुनाव से इस बार के लोकसभा चुनाव की तस्वीर बिलकुल अलग है पिशली बार जब 2019 में चुनाव हुए थे तो पास साल सरकार बिजेपी की थी और इस बार दस साल तक बिजेपी सरकार में रही है पिशली बार जब चुनाव हुए थे तब राजस्थान, मध्यप्रदेश और 36 गड़ तीन राज्यों में कॉंग्रेस की सरकार हुआ करती थी और अब इन राज्यों में सत्ता रूड बिजेपी है बात अगर 2019 के लोकसभा चुनाव के परिणामों की करें तो राजस्थान के कुल 25 सीटों में से भाजपा ने 24 और अन्य ने एक और कॉंग्रेस को शुन्य मिली मध्यप्रदेश के कुल 29 सीट में से भाजपा को 28 और कॉंग्रेस को सिर्फ एक सीट मिली 36 गड़ के कुल 11 सीट में से 9 पर भाजपा और 2 सीट पर कॉंग्रेस जीती थी जिस तरह अपार जनता निकल कराई लोगों ने उनको प्यार और सने दिया उसी से पता चलता है कि देश के जन्मानस में आज मोधी जी बसेवे हैं उनको मोधी जी को तीसरी बार प्रधार मंतरी देखना है इसलिए 2024 में भी पूरे देश की जन्ता राजस्तान सहीत नरेंदर मोधी जी को जिताने वाली है देखें में राजस्तान, मद्यपरदेश और 36 गड़ में जो विधान सवा चुनावों के परणाम आहें उनका मुझा लगता है कि 2024 के लोकसवा चुनाव पर इस पस्टत है एक प्रभाब पड़ेगा पहले हम लोग पहले से ही इन तीनों राज्यों के चुनाव को सत्ता के सिहासन का सेमी फाइनल मान करके चल रहे थे इन तीन राज्यों में जो भारतिय जनता पार्टी ने एक बड़ी विजय हासिल की है एक बड़ी जीत हासिल की है उससे पूरे उत्तर भारत में और यह कह सकते हैं कि उत्तर भारत के साथ में उत्तर भारत मध्य भारत और पूरवी भारत पर भी जो वोटा है उस पर एक प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के चहरे पर इस पार इन तीनों विधान सवा चुनाम में वोट मांगा था तो अगर लोगों ने विधान सवा चुनावों में भारतिय जनता पार्टी को इतना बढ़ चड़ करके वोट दिया है तो मुझे लगता है कि 2024 के लोग सवा चुना में बीजेपी ने केंद्रिय मंत्रियों और पूर्व मंत्रियों समेथ लोगसभा के 20 से जादा सांसदों को चुनावी मैदान में उतारा था जिन में से 9 सांसद हार गए हैं अब चुनाव हारने वाले सांसद 2024 में टिकट की रेस से ऐसे ही बाहर माने जा रहे हैं जो जीत कर उन्होंने भी संसत की सदस्ता से इस्तिफा दे दिया है यानि बिजेपी ने विधान सभाचुनाव जीतने वाले संसतों को दिल्ली से सूबे की सियासत में भेज दिया है इसे एंटी इंकम्बेंसी से निपटने के लिए बिजेपी की टिकट काटने वाली रणनीती से भी जो कर रही है लेकिन एक बात तो तय है कि अब सभी पार्टियां 24 के चुनाव के लिए अपनी अपनी सियासी पिच तैयार करने में जुट गई है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस 18 राजस्थान तो सुगदेव सींग गोगा मेडी के हत्यारे पुलिस के हत्ये चड़ गया है पुलिस ने आरूपियों को चंदीगर से गिरफ्तार किया अब आरूपियों से पूछताच में बड़े खुला से हो सकते हैं देखे रिपोर्ट शूटर्स बोलेंगे, राज खोलेंगे हत्या से पहले की थी रेकी अब मुख्यार रूपि की बारी सी सी टीवी की एक तस्वीर पांच दिसंबर की जब श्री राश्ट्रियर राजभूत करणी सिना के अध्यक्ष सुकदेव सिंग गोगा मेडी की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी पेखौफ हत्यारों ने एक के बाद एक गोलियां गोगा मेडी को मारी शूटर्स ने जिस शख्स नवीन को गोगा मेडी तक पहुँशने का ज़रिया बनाया था उसे भी नहीं छोड़ा और उस पर भी गोलियां ताफ थी और आखिरकार पुलिस ने दोनों शूटरों को चंडीगर से गिरफतार किया है वारदाप को दो शूटर रोहित और नितिन ने अंजाम दिया था दिल्ली क्राइम ब्रांच की पूछताश में मर्डर को लेकर खुलासा हुआ है कि नवीन शिखावत ने सुगदेव सिंग गोगा मेडी की रेकी की थी हत्याकान से एक हफ्ते पहले पूरी साजिश रची गई थी इस वारदात के कुछ घंटे बाद गैंग्स्टर रोहित गोदारा ने एक सोशल मीडिया पोस्ट के जरिये सुगदेव की हत्या कराने की जिम्मितारी ली अब आपको बताते हैं कि गोगा मेडी हत्याकान में कब क्या हुआ तारीख 6 दिसंबर हत्याकान से घुसाए राजपूत समाज ने पूरे राजस्थान में प्रदर्शन करते हुए आरोपियों के एनकाउंटर की मांगी जैपूर पूलिस ने सुगदेव की पत्नी की शिकायत पर FIR दर्ज की जिसमें अशोग कहलोत और राजस्थान की DGP का नाम भी शामिल किया तारीख 7 दिसंबर हत्याकान के दोनों आरोपियों पर पूलिस ने 5-5 लाख रुपए का इनाम खोशिक किया तारीख 9 दिसंबर पूलिस ने आरोपिय नितिन फौजी के दोस रामवीर जाट को गिरफतार किया रामवीर पर दोनों शूटर्स को जैपूर से भागने में मदद करने का आरोप है इसी दिन दिल्ली और आजस्थान पूलिस की सहिक टीम ने चंडीगर से दोनों शूटर को गिरफतार किया दोनों शूटर के तीसरे साथी उधम को भी गिरफतार किया आज शूटर रोहित उसके सहयोगी उधम को दिल्ली के स्पेशल सेल की टीम जैपूर के सौडाला थाने में लेकर पहुँचे भारी सुरक्षा के बीच दिल्ली पुलिस दोनों आरोपियों को जैपूर लेकर पहुँचे इसके बाद जैपर पूलिस कमिशनर दीजू जोर जोजफ ने प्रेस कॉन्फरेंस की जिसमें उन्होंने बताया कि पूलिस मुख्य आरोपि को गिरफ्तार करने की तैयारी में है और रोहित और उधम से पूश्ताच के आधार पर आगे की कारवाई करेगी जो मास्टर माइन्ड है जो कॉंस्परेटर में कॉंस्परेटर है उन तक जाल बिछा रखा है तो हमारा नेक्स्ट जो चरण है इस पूरा एपिसोड को जिस तरह तयार किया उन तक पहुंचे और उनको गानून के सामने लाने का है ये सब आज के दिन में रिकॉर्ड पर जो चीज़ आपको कहा है बाफ की जो सूचना है उसको चेन बाइचेन कड़ी से कड़ी हमें स्टाबिद करना है फाइल में आरोपियों से अब तक की पूच्टाश में खुलासा हुआ है कि हत्याकान को अंजाम देने के एक हफ्ते पहले पूरी साजिश रची गई फिलहाल हत्याकान से जुड़े आरोपी पोलिस की गिरफ में है पूलिस को अब इस हत्याकान के पीछे शामिल मुख्यारोपी की तलाश पूलिस का दावा है कि जल्दियू से ही गिरफ्तार किया गए प्योरो रेपोर्ट निवु जेटीन राजस्थान तो गोगामेडी की हत्यारे पूलिस की गिरफ्त में है आरूपियों के पकड़ी जाने के बाद कई खुलासे हुए है जौनकारी ये भी है कि आरूपी विदेश भागने की प्लानिंग में थे जिसका पूरा प्लान तैयार था देखे रेपोर्ट गिरफ्त में गोगामेडी के शूटर्स हत्याकान पर बड़ा पर्दाफाश एक हफ्ते पहले रची थी साजश विदेश भागने की थी प्लानिंग सुग्डेव सिंग गोगामेडी को मौत की घात उतारने वाले शूटर्स को पूलस ने गिरफतार कर लिया है सुत्रों के मताबक शरण लेने के लिए दोनों आरोपी कुल्लू की तरफ गय थे पहले हिसार में बदमाश उधम तक इन दोनों बदमाशों को पहुचाया गया था जहांसे इन दोनों को टैक्सी चाहिए थी ताकि किसी को कोई शक नहीं हो लेकिन बाद में प्लान बदलकर दोनों शूटर उधम की गाड़ी में ही कुल्लू की तरफ गय थे मगर कुल्लू रूट पर जाते ही ये दोनों शूटर वापस लोट गय क्योंकि इनकी तलाश के लिए सभी राज्यों की पुलस पीछे पड़ी थी उसके बाद ये वापस कल शाम को चंदिकर पहुचे थे जहां पर उधम दोनों को लेकर आया था वही पर रात को शराब की दुकान के आहाते में बात कर शराब पी रहे थे और आगे की प्लानिक की जानगी थी अब आप तो पुलिस के मताबे किन आरोपियों के फरारी का रूट मैब बताते हैं आरोपी जैपुर से डिद्वाना पहुचे, डिद्वाना से आरोपी धारुहेडा पहुचे आरोपी धारुहेडा से रिवाडी पहुचे, रिवाडी से हिसार पहुचे, हिसार से आरोपी मनाली पहुचे, मनाली से फिर आरोपी चंदिगड पहुचे जानकारी ये भी है कि आरोपी चंदीगड के बाद गोवा में छिपना चाहते थे जास इन्हें विदेश जाना था आरोपियों के रिए 20 दिन के अंदर पासपोर्ट वीजा का इंतिजाम होना था ये जो राजस्थान जैपूर में करणी सहना राष्ट्री राजपूत करणी सहना के अध्याक्ष श्री सुपदेव सिंग गोगा मेडी की पास दिसमर को अत्या हुई थी उस संदर में तीन मुख्य अभ्यूप थे उनको गिरफ्तार किया दिल्ली पुलिस क्राइम राज की एंडियार की शाखा ने डीसीपी अमिट एसीपी उमेश और इंस्पेक्टर राकेश की टीम ने इसमें हम पिछले 22 घंटे से उनका ट्रेक कर रहे थे उनके पीछे थे जैसे जैसे उनकी मुवमेंट वी जैपूर से डीडवाना डीडवाना से धारुएडा दारूडा से रिवाडी, रिवाडी से हिसार, हिसार से मनाली, मनाली से चंडिगड चंडिगड में जाके हमने उनको दभोचा है रात में और अब उनको राजस्थान पुलिस के हवाले करें पुलिस की कारवाई शुरू होई तो चार चेहरे सामने आए, इनके गलित तक पुलिस का हाथ बहुचा और ये सभी सलाख होता रोहित शूटर, नितिन फौजी शूटर, उधम मददगार, रामविर ज्वात मददगार वहीं आरोपियों के करेक्शन को लेकर के ADG Crime अदिनेश एमेम ने क्या कुछ कहा वो सुनिये इसलिए वो जब रविंदर सिंग यादा में ADG Crime है, उनसे मैंने बात की थी, उनके टीम हमारे साथ जुडी थी उसके बाद है, जॉइंटली गए, जॉइंटली जाके चंडिगट से दोनों को साथ में पकड़ा था, लेकिन ये जो ये गैंग है, जो इनकी डिली में भी कई फाइरिंग हुए, डिली में भी कुछ इंसिदेंट्स हुए है, और नितिन फोजी के अभी इस गैंग से फिलाल आरोपी पुलिस की हिरासत में है, जिससे अब पूछ ताज की जाएगी, जिसके बाद इस हत्याकार में कई बड़े खुलासे हो सकते हैं, बिरो रिपोर्ट, न्यूस 18, राजस्थार तो कॉंग्रेस के सासर धीरस साहो के ठिकारों पर पाचमे दिन भी रेट जारी है, वहीं अब तक 300 करोड से जादा रुपए जब्त किये गया है, जिन में से 165 करोड कैश की गिनती पूरी की जा चुकी है, न्यूस 18 के पास कैश गिनती का एक्स्क्लूसिव वीडियो है, ज बड़ा सा हॉल, हॉल में बहुत बड़ा टेबल और टेबल पर अंगिनत पड़े नोटों के बंडल नोट सिर्फ सेंटर टेबल पर ही नहीं दिख रहे है, बल्कि पूरे हॉल में नोट ही नोट की गड्निया बिखली पड़ी है और साथ में दिख रही है नोट गिनने वाली मशीने वो भी एक दो नहीं बलकि 25 से ज़्यादा देखकर हैरान हो गए तो एक बार फिर से देख लीजिए शायद पूरी जिंदगी में एक साथ इतने नोट देखने को ना मिले हो तस्वीरों को देखने से किसी फैक्टरी की फिलिंग आ रही होगी ये लेकिन कोई सामान बनाने वाली फैक्टरी नहीं है बलकि स्टेट बैंक आफ इंडिया की शाखा है जहां कॉंग्रेस सांसद धीरत साहू की नोट फैक्टरी से मिले नोटों की गिंत्री जारी है तीन दिन लग गए यही नहीं नोट गिंने के इस काम में 25 से अधीक नोट गिंने वाली मशीने और 50 से अधीक बैंक करमचारी लगे रहे ये जानकर और हैरान रह जाएंगे कि धीरत साहू के ठीकानों से मिले इन नोटों को गिनने में तीन-तीन बैंक के करमचारी लगे हुए है कॉंग्रिस नेता कि इस रुपियों की फैक्टरी को देख कर इनसान तो क्या शायद मशीने भी हैरत में पड़ गई है तभी तो नोटों की गिन्ती करते करते अब तक कई मशीने खराब हो चुकी है जिसके बाद भूवनेश्वर से नोट गिनने की नई मशीनों को मंगवाया गया शनिवार तक इनकम टैक्स विभाग की छापे मारी में 300 करोड उपे से जादा कैश जब्त किया जा चुका है 176 नोटों से भरे बैग में से रविवार दो पहर तक 140 बैग की गिन्ती की जा चुकी थी जिसमें 165 करोड उपे रखे हुए थे अज complete कर लेंगे हमारा state bank क गासरफ इनवंब्ब्भ हैं और दो मेंजिन अभी यूज ने कंग्रेस के राजिवासानश Ada Dhar Ứोटीमी सा विववार ओंगाल और और ओडीशा के ठीकानों पर एक साथ छाफे मारी की थी जो पांच में दिन भी जारी रही सबसे अधक कैस ओडीशा में बीएस जीसी और बीडी पील जैसी शराब कमपनियों के संबलपूर राउर केला और बुलांगीर जैसे ठीकानों से बरामद हुआ देखना होगा कि ये क कारवाई कब तक खत्म होती है और धीरत साहू के ठीकानों से कितने रुपे और निकलते हैं विडो रिपोर्ट न्यूजेटीन अक्सर कार के सेंट्रल लॉक के काम न करने से परशानी होती है जिससे हाथसे का खत्रा बढ़ जाता है न्यूजेटीन समाधाता फ़रा खान से जानिये ऐसे हालात में क्या किया जा सकता है तो सबसे पहले तो कोई भी अगर एक्सिडेंट होता है तो पानिक नहीं होना चाहिए और जिस सेंटर लॉकिंग के हम बात कर रहे हैं अब देख सकते हैं इस लॉक की हम बात कर रहे हैं यह बैटरी से करेक्टेड होती है तो जाहिर सी बात है कि जब भी कोई एक्सिडेंट होता है force में होता है तो ये काम करना बंद कर देती है अब जो ये incident हम जिसकी बात कर रहे हैं उसमें हमसे वह भी assume कर सकते हैं क्योंकि 8 लोग थे हो सकता है seatbelt ना लगाई हो तो सबसे जादा जरूरी है जब भी आप travel करें आप seatbelt का इस्तिमाल करें अब आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर ये आपको दिख रहा होगा कि अगर आपको अपना बचाफ करना है central locking हो जाती है car नहीं खुल रही है तो सबसे पहले panic नहीं होना है safety बहुत जादा जरूरी है और जानकारी जरूरी है इसलिए ये खबर हम आपको दिखा रहे है और आपके लिए जरूरी भी है तो देखिए ये जो आप देख रहे हैं इससे आपको ऐसे ऐसे जोर से मारना है जिससे ये जो शीशा उपर का होता है ये काफि स्ट्रॉंग होता है लेकिन अगर आप यहां पर जोर से मारेंगे तो ये जो शीशा है ये उपर की तरफ आ सकता है और आपको असानी होगी अगर ये भी आपसे नहीं होता है तो आपको क्या करना है एक सीट का सहरा लेना है इस तरीके से आप सीट को खीचेंगे और अगर ये भी नहीं हो पाता क्योंकि मैं बार बर टानिक ना होना इसलिए बोल री है जब इनसान टानिक होता है तो वो ऐसी चीजे नहीं कर पाता जब आप इसको निकाल लेंगे तो आपको इसे जोर-जोर से मारना है मारने के बज़ जब आप इसे जोर से मारेंगे तो ये शीशा जो है ये निकल जाएगा या आप चाहें तो ऐसे भी से मार सकते हैं तो शीशा तोट जाएगा फोर से मारना है आपको जब ये हो जाएगा तो उसके बाद आप निकल सकते हैं यह बात हमनें इस एक्सिडन्ट होता है पैसेंजर जादा होते हैं तो उसके बाद सेंटर लोकिंग नहीं भी होती तो बहुत जाधा लोग जो हैं वो पैनेख हो जाते हैं क्योंकि पैसेंजर जादा हैं तो सबसे ज़ादा ज़रूरी है कि जो भी पैसेंजर पीछे है सबसे पहले उसको निकाले ताकि वो आगे वाले के help कर सके और जो यह पूरा यह जो केस है इसमें बताया गया है और इसमें अज्यूम किया जा रहा है कि आट लोग थे सीट बेल्स नहीं थी तो अपनी सेफटी का आपको बहुत जादा ध्यान रखना है और जब भी आप किसी लॉंग टृप पर जाएं या कुछ भी तो आप सेफटी प्रिकॉशन का बहुत जादा ध्यान रखे और इस बात का भी ध्यान रखे कि जब आप ट्रावल कर रहे हैं अगर बच्चे छोटे हों तो उनको फ् परन्रमेंट सोनों के साथ फराखान न्यूस एटीन देड़ी तो चले फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें न्यूस एटीन राजस्तान नवसकार